do कि शुक्त पहुत स्वागत है आप सभी का हमारे सम्मार्टिंग में दोस्तों फरवारी की तरह ये अप्रोई के लिए एक भेथरेवीड ले करा हैं दोस्तों आज का विडियो होने वाला है EPF के बारे हो दोस्तों अगर आप किसी भी डेपार्डमेंट या फिर किसी तरह की सरकारी करमचारी हो या फिर किसी तरह की प्राइबिट जॉब करते हो और आपकी बेतन यानि की सैलेरी में से EPF का पैसा काटा जाता है तो यहां पर दोस्तों आप लोग को मालूम होगा EPF के मार्में की EPF के माध्यम से आपके भावेस्ची के लिए से के एपका कम्पिनी या याफि सरकार दोरा एक पैसा जमा किया जाता है आपके यूने नमब़ की तर्फ जमाः होता जाता यहां पर क्या होता हैrench जैसे मालिर्स आपकी दसाजिया सेलरिया तो उसं में से जब का बैलैस अक्वासि old इन गरा को नाउम पर आज का वीडियो इसे के लिए बनाया गया है, कि किस तरीके से आप जान सकते हो कि आपका जो UNA नमबर होता है वो क्या है और कहा से पता चलेगा और यहां पर किस वैपसाइर के माधेम से आप अपने UNA yes check कर सकते हो और यहां पर क्या कैसी का process रहती है आप किस तरीके से पैन कार्ट लेंक करोगे या पर और कोई अधर डॉकुमेंट से आपको लेंक करना है तो भी आप लेंक कर सकोगे यहां पर क्या कैसी क्या अनलाइन प्रोसेस होती है एक तरह से वो आज की इस वीडियो में मैं आपको बता हुआ तो चली दोस्तों सुरुवात करते हैं और सुरुवात करने पहले हर बार की तरह से बार भी पिली जहां इस चनल को सबस्क्राइब करना मत भूले आपको मैं यहां पर और एजुकेशन स सब्सक्राइब करते हैं तो चली दोस्तों सुरुवात करते हैं दोस्तों यहां पर मैंने अपना ब्राउजर ओपन कर लिया है ब्राउजर उपर सिंप्ली आपको गोगल पर सर्च कर देना है एप यहां पर आप जैसे एप लिखकर सर्च करोगे जो यहां पर www.epf.india.government.in की एक official website आपको सो करेगी front page पर first number पर यहां पर इसी website को कुछ direct sort card options आपको देखाए देगी जैसे की UAN, EKYC, Passbook यहां पर कुछ इस तरह की आपको देखाए देगी यहां पर आपको जैसे की UAN से related details देखना चाहते है तो यहां पर मैं UAN यहां पर लिखा है यहां पर मेरा इंटरफिस आपको देखाए देगा अब यहां पर देखे, कुछ options होंगे right side हो जैसे की login का options हो गया यहां पर फार्गेट password का options हो गया यहां पर activate UAN का options हो गया और no your UAN इसका options हो गया तो यहां पर आपके 3-4 options काम के रहेने जैसे की login यहां पर forget password activate UAN, no UAN तो यहां पर कौन सा options किस तरीके से यू होगा माल लीजे आपको कुछ भी जानकारी रही है यू ए एन के वाल में अब यहाँ पर बात करते हैं कि आप अपना जो यू ए एन नमबर होता है उसे किस तरीके से जनरेट करोगी या फिर जान सकते हो ठीकिना जनरेट तो ऐसे रहता है यह लेकिन तो और आपके जॉब या फिर आपके कार्ड याल में रजिस्ट्रेट हो तो ये ς और ड़ालने पाद पिर्चर कू उद्टिवट डाल देगा यहां पर रो प्रॉत्प्विस यहां पर बॉटिप बोक्स अपको rekस्ष में आपको मुवाईल पर जो वह बरी आहा हो उस ओो सब्सक्राइब कर देना है तो आपके मुबाइल नंबर पर यू ए एन नंबर आ जाएगा ठीकिना मैसेज के मातिम से आपके मुबाइल पर यू एन नंबर आ जाएगा नंबर आने के बाद देखिए उसे आपको एक्टिवेट करना होगा एक्टिवेट करने के लिए सिंप्ल और आपके मुवाइल में जाएगा जिस मी 아पका यू एए नमबर और पास्ट लेटा रहे गा उस मैसज को आपको पर आजाना है यहां पर पासवर डाले यहां पर पिक्चर कूट जो यहां पर दिया गया है उसी डाले यहां पर उसके बाद यहां पर साइन बटन पर क्लिक करें तो आपका जो यू एने का पोर्टल होगा वह ओपन हो जाएगा लॉग इन की बात की प्रोसेस में थोड़ी दिर बात बताऊंगा पहले नंबर पर मैं आपको फ़र्गेट की प्रोसेस बता दिता हूं क्या होता है कि कई बार आप दूसरों के मात ह से किसी ब्रोकर या पर किसी दुकानदार के मात्यम से आप अपना पैसा निकलवाते हो तो वही इंसान आपका यू एने का पासवर्ट जनरेट करता है तो यहां पर उस आशुब्दा से बचने के लिए यहां पर फ़र्गेट पासवर्ट का ऑप्शन दिया गया है जिसकी म पर मैं अपना यू एने नमबर लोगन के लिए ता हूं सिंपली अब यहां पर दोस्तों लोगन करने के बाद आपका इंटरफेस कुछ इस तरीकी से देखेगा यहां पर अगर आप अपनी फाइल करना चाहते हो मतलब कि अपना जो ईपीएफ का पैसा होता है उसे निकलव तो यहां पर फाइल कर सकते हो अगर नहीं करना चाहते हो आपनी पर फाइल मेंटेन करना चाहते हो यहां ia अपका फंड के माति हम से कर सकते हो और और अगर किसी भी तरह एक का pen card link करना चाहते हो या पर किसी other documents को link करना चाहते हो तो उसे भी कर चाहते हो तो यहाँ पर मैं letter button पर select कि यह ताम की कि अभी मुझे अपना PM को पैसा नहीं नकलवाना है तो यहाँ पर मैं जैसे ही select करूँगा तो कुछ इस तरह का interface देखेगा यह यहाँ पर अगर आप किसी भी चीज को link करना चाहते हो तो यहाँ पर देखे एड़ेट बटन देखेगा आपको जहाँ पर मेरा mouse को कर सा जा रहा है राइट साइड में तो मैं यहाँ पर edit बटन पर किलिक करने के बाद देखेए यहाँ पर जितनी भी documents आ रहे हैं आप सभी documents को link कर सकते हो सभी को करना हो सभी को नई तो एक किसी एक object को भी आप यहाँ पर link कर सकते हो जैसे माल लीजिए आप pen card link करना जाते हो तो मैं यहाँ पर write box में टिक यह देता हूं तो pen card की details flip करने के लिए options खुल गए हैं यहाँ पर ज्यादा कुछ नहीं करना है आपको documents number ड डाल दीजिगा और यहाँ पर save button पर click कर दीजिगा save button पर click करने के बाद जो आपके office या department या फिर आपके company के senior worker होंगे उनके पास आपकी request पहुच जाएगी बहां से वो verified कर देंगे तो आपका link हो जाएगा ठीक है ना यहाँ पर इससे ज्यादा कुछ नहीं करना होता है link क करने की छोटी सी simple सी process है simply यहाँ पर documents नंबर और documents के अनुसार जो भी नाम लिखा उसे डाले उसे बटन पर click करें तो जो आपके company के senior होंगे उनके पास आपकी details पहुच जाएगी कि आपके EPF नंबर में कुछ नई जानकारी add की गई तो बहां से approval दे देंगे और आपका link ह हो जाएगा ठीक है ना आपका account में जो भी आपने link किया हो चीज आपकी link हो जाएगी यहाँ पर चली दुबारा से homepage पर चलते हो और दोस्तों इसके बाद homepage पर आने बाद अगर आप अपना EUAN का download करना चाहते हो तो यहाँ पर left side में आपको देख रहा हूँ more info तो जैसे यह इसके बाद दोस्तों अगर आप अपनी profile मेंटेन करना चाहते हो फोटो अपलोड करना चाहते हो तो यहाँ पर उपर की तरह बीव बटन आपको देखेगा है यहाँ पर आपको माउट करसर ले आना है और यहाँ आप पर प्रोफाल लिखा देखेगा सिंप्ली इस बटन प पर सकते हो ठीके ना फोटो अपलोड करने के बाद यहाँ पर अब बात आती है अगर आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको अपने सभी सवाल का जबाब मिल गया होगा और अगर किसी सवाल का जबाब आपको चाहिए एडिशनल में तो आप मुझे वीडियो की नेची कमेंड बॉक्स में कमेंड कर सकते हो मैं पूरी कोसेश करूंगा कि आपको सभी सभालों का जबाब दे सको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद